गेंग्स्टर लव एपिसोड नमबर 6 शिवा ने हरी को अपनी तरफ खीच कर एक मुक्का उसके मुँपर दे मारा हरी लड़ खड़ाया तो शिवा ने उसकी कॉलर पकड़ कर हरी को थपड रसीत कर दिया शिवा आगे हरी को मारे ही जाता है तब तक रगु उन दोनों के बीच में आ गया और उसने शिवा को रोगते हुए कहा शिवा भाई क्या परेशानी है अगर हरी को वो लड़ की पसंद आ गई है तो उसमें गलत क्या है शिवा ने अब एक पंच रगु के मूँ पर गुस्से में मारते हुए कहा क्यूं गलत नहीं है सब गलत है उस लड़की की जिन्दगी खराब हो जाएगी इसके साथ इसे आज वो लड़की पसंद आ गई तो उसे उठा लाया कल जब मन भर जाएगा तब तक तब क्या करेगा उसे अपनी जिन्दगी से बाहर निकाल देगा तो इस पर रगु ने कहा तब वापस छोड़ाएगा हरी ने उन दोनों की बहस को बंद करते हुए अपनी गंचलाते हुए कहा चुप एक दम चुप शिवा ने हरी को गुसे से घूरा और शिवा जाकर सौफे पर बैट गया हरी अब शिवा को गुसे में देख उसके पास आया और अपने घुटनों पर बैट कर उसने शिवा के हाथ को पकड़ते हुए कहा भाई आपको क्या लगता है कि मैं इससे शादी कर इसलिए लाया हूँ कि इसके साथ अयाशी कर इसे वापस छोड़ाऊंगा शिवा ने गुरू की बात सुन कर उससे अपना मूँ फेर लिया तो हरी ने उसके हाथों को और अधिक मजबूती से पकड़ते हुए कहा आप सब कुछ जानते हो आज तक मैंने किसी लड़की को छुआ तक नहीं है यहां तक कि मैं उन गलियों में भी गया हूँ जहां सब जाते हैं पर मुझे कोई लड़की पसंद नहीं आई और मुझे कोई लड़की बहका भी नहीं पाई उन में से किसी को भी मैंने नजर उठा कर भी नहीं देखा और इस लड़की से मैं अपनी नजरें हटा ही नहीं पाया हूँ हरी ने अपनी उंगली से अपने दिल की तरफ इसारा करते हुए आगे कहा यहां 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 पहली वार इस लड़की को देखने भर से हलचल मच गई यह दोसों की स्पीट से दोड़ रहा है मैं प्यार के बारे में भले ही कुछ नहीं जानता पर एक बात बहुत अच्छे से जानता हूँ कि यह लड़की मेरी है और अब मैं ऐसे किसी और की नहीं होने दूँगा भले फिर मुझे आप सबसे बगावत करनी पड़े हरी इतना कहते हुए उटकर जाने को हुआ कि तब ही शिवा ने जोड से आवाज देते हुए कहा छोटे उपर का माला खाली करवाओ वहां और हाँ वहां और कोई भी नहीं जाएगा सबके कमरे खाली करवा कर सबको नीजे के कमरों में रहने को कहो अपसे वो माला सिर्फ हरी का हुआ हरी शिवा की बात सुनकर मुड़ा तो शिवा ने उसे अपने पास आने को कहा हरी पास गया तो शिवा ने हरी के पेट में मुक्का मारते हुए कहा आगे से वगावत की बात की तो मैं खुद तुझे मार दूँगा हरी उसकी बात सुन शिवा को गले लगा लेता है इधर गौतम जी के घर में सुलेखा जी का रो रोकर बुरा हाल था वही अमन और उसकी आई बारात बापट्स लोड़ चुकी थी इस समय पर घर में पुलिस आई थी निशा ने जब सत्यम भागता हुआ वानी और उन दोनों के पास आया था तभी उन दोनों ने पुलिस को सूचित कर दिया था पर बहुत लेट आई पुलिस अब आई भी तो वह बानी के उपर ही इलजाम लगा रही थी पुलिस इंस्पेक्टर ने गौतम जी से कहा क्या मास्टर जी आप भी फिर से हरी के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करा रही हैं आप तो सब जानते हैं और अब वो बिलकुल आपको रिपोर्ट दर्ज नहीं करानी चाहिए क्यूंकि आपकी बेटी उसके पास है और क्या पता वो खुद अपनी मर्जी से गई हो भली बनने की चक्कर में ये सब नाटक नौटंकी फैलाई हो गौतम जी ने इंस्पेक्टर की बात सुन गुसे से कहा क्या भकवास कर रहे हैं आप आप से रिपोर्ट लिखने को कहा वो कीजिए बस इंस्पेक्टर ने अपने हाँ कंधे उचकाते हुए कहा मुझे क्या जैसी आपकी मर्जी इंस्पेक्टर ने कॉंस्टिबल को कुछ इशाराद किया और गौतम जी ने कहा देखिए मैं आपको एक बार फिर समझा रहा हूँ तो इस पर गौतम जी ने खुराते हुए कहा आप रिपोर्ट लिख रहे हैं या नहीं तब ही कॉंस्टिबल का फोन बजा और फिर उसने कुछ बात करते हुए फोन कॉतम जी को पकड़ा दिया इधर हरी खुश होते हुए अपने कमरे की तरफ बढ़ गया रूम में वानी को भी होश आ गया था उसने आसपास अपनी नजरे घुमाई और अपना सिर पकड़ कर बैट गई जब उसकी ठीक से आँखे खुली तो वो खबरा गई ये उसका कमरा नहीं था वानी को अब सब कुछ याद आ गया रूम को देख उसने जल्दी से खुद को देखा गहने उसके कपड़े सब पहले जैसे ही थे ये देख बानी कुछ सान्थ हुई पर उसकी मम्मी का ख्यायाल आते ही वानी रोनी लगी तब ही उसे किसी के कदमों की आहट सुनाई दी वानी जल्दी से बैट कर जल्दी से उठकर इधर उधर हडबडाते हुए देखने लगी उसे रूम में सोफा सेट दिखा तुवे जल्दी से उसके पीछे जाकर छुप गई इधर हरी एक जटके में दरवाजा खोल कमरे में आया तो उसे कमरे में वानी कहीं नहीं दिखी वै सीधा जाकर मिरर के सामने खड़ा हो गया वानी ने सोफे की ओट से छाकते हुए देखा कि कमरे में आया कौन है तो उसे कुछ समझ नहीं आया क्यूंकि हरी की पीट उसकी तरफ थी वानी ने धीरे से खिसकते हुए भागने का सोचा कि तभी उसे जानी पहचानी हरी की आवाज सुनाई दी कहां जा रही हो आवाज सुन वानी कांप उठी और एक जगे ही रुख गई वहीं हरी अब जब उसकी तरफ मुडा तो वानी उसकी आँखों में देखते ही दर से खिसकते हुए एक जगे वाल से सट गई हरी जाकर बैट पर बैट गया और उसने अपनी उंगली से वानी को अपने पास बुलाया वानी ने जल्दी से अपना सिर नामे हिला दिया उसे देख हरी के चेहरे पर एक प्यारी से स्माइल आ गई और हरी अपने बालों में हाथ फेरते हुए कहा तुम आ रही हो या मैं खोदाऊं तुम्हारे पास वानी ने गुरू की बात सुन वानी ने हरी की बात सुन कहा मैं आती हूँ ये कहते हुए वानी उठी और धीरे से अपना लहंगा समालते हुए हरी के सामने आ कर खड़ी हो गई हरी ने एक छटके में उसका हाथ पकड़ उसे अपने पास खीच कर अपनी गोद में बैठा लिया वानी ने उसकी इस हरकत पर रोते हुए उससे कहा क्या बिगाड़ा है मैंने आपका मुझे चाने दीजिए प्लीज मेरी मम्मी की तबियत ठीक नहीं है हरी ने उसकी आसु पोँच उससे कहा मैं खुद तुम्हें तुम्हारी मम्मी के पास लेकर जाऊंगा पर तुम पहले रोना पंद करो वानी को आप गुरू की बात पर और गुस्सा आ गया उसने हरी की गोट से उठते हुए कहा बहुत बहुत ही घटिया इंसान है आप छूटे है I hope everyone के आपको ये स्टोरी पसंद आ रही हो तो आप मुझे कमेंट में ज़रू बताएगा थैंक्यों वाचिंग